हेलो, हाय एंड अस्सलाम वालेकुम। Welcome and welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम लोग बनाएंगे झटपट मज़ेदार सा instant milk cake. आपको पता होगा जो मार्केट वाला मिल्क केक होता है उसमें बहुत ज़्यादा मिलावट होती है, प्योर वो बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि असली वाला मिल्क केक जो होता है ना उसको बनाने में घंटों लगते हैं और बहुत ज़्यादा दूध लगता है, वो प्योर दूध का बनता है। लेकिन ये जो मार्केट में आजकल मिल रहा है ना, ये बिल्कुल भी प्योर नहीं है, ये पता नहीं क्या ही है। तो इसको बनाने के लिए हमें चार ब्रेड के स्लाइसेस को चाहिए। इन्हें मैं रफली तोड़ के मिक्सर ग्राइंडर में डाल दे रही हूँ और अब इन्हें हमें पीस लेना है। इनको बहुत ज़्यादा बारीक ना पीसेगा, क्योंकि आपको पता होगा जो मिल्क केक का टेक्सचर होता है वो हल्का सा दानेदार होता है, इसलिए अगर हम लोग बारीक पीस लेंगे तो जो टेक्सचर होगा वो बिल्कुल प्लेन हो जाएगा और खाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। अब पिसे हुए ब्रेड क्रम्स को पैन में डाल के लगातार चलाते हुए इन्हें ड्राई रोस्ट करना है। आपको पता होगा ब्रेड जितना जल्दी पकता है उतना जल्दी ये जल भी जाता है। जब ये कुछ ऐसे दिखने लग जाए तो फ्लेम आप बंद कर दीजिएगा और इन्हें लगातार चलाना है। फ्लेम बंद कर देने के बाद भी एक से दो मिनट के लिए इन्हें लगातार चलाते रहिएगा, क्योंकि जो पैन है वो अभी भी गर्म है या फिर ब्रेड क्रम्स भी अभी भी गर्म ही है, तो उनका कलर कहीं ज़्यादा ब्राउन ना हो जाए। अब दूसरी तरफ हमें पैन में चाहिए वन फोर्थ कप चीनी और इन्हीं के साथ हमको डालना है एक टीस्पून पानी, जो रेगुलर वाला चम्मच होता है ना, एक चम्मच डाल दीजिएगा और इन्हें एकदम लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पकाना है। अगर आपकी फ्लेम ज़रा सी भी हाई हुई तो ये जल जाएंगी और अगर आपने अपना हाथ चलाने के लिए इन्हें रोक दिया तो ये जल जाएंगे, क्योंकि ना ही इसमें दूध है और ना ही पानी है। ये पकने में करीबन आठ से नौ मिनट लग जाएंगे, क्योंकि फ्लेम बहुत ज़्यादा लो है, मैं बार बार कह रही हूँ। जब ये कुछ ऐसे दिखने लग जाए तो इसमें डाल दीजिएगा डेढ़ कप दूध। बारी बारी से डालना है। देखिए यहाँ पे बबल्स भी आ रहे हैं, जो ये बबल्स आ रहा है ना ये फूट भी सकता है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा ध्यान से करना है। स्पैचुला भी चिपक गया है इसमें, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है। दो से तीन मिनट में ये आराम से निकल जाएगा और जो भी चीनी थी वो फिर से घुल जाएगी और दूध का कलर कुछ ऐसा हो जाएगा। और कैरमल वाली चीनी भी घुल जाने के बाद इन्हें पका लीजिएगा लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए। इसके बाद इसमें डाल दीजिएगा रोस्टेड ब्रेड क्रम्स और इन्हें फिर से लगातार चलाते हुए पकाना है। बहुत ज़ोर से ना दबाइएगा, क्योंकि इसका जो टेक्सचर है वो हमें बरकरार रखना है। हम नहीं चाहते कि हमारा जो मिल्क केक बने वो बिल्कुल प्लेन प्लेन बने। और बहुत जल्दी ये जो ब्रेड है ना ये दूध को अपने अंदर पी लेगा। आपको पता होगा ब्रेड बहुत ज़्यादा मास्टर है किसी भी चीज़ को पीने में। देखते ही देखते दो से तीन मिनट में ये कुछ ऐसे दिखने लग जाएगा। जब एकदम से पैन छोड़ दे और पूरा इकट्ठा होने लगे तो फ्लेम को बंद कर दीजिए। अब किसी भी बटर पेपर लगे हुए ट्रे में आप इस मिक्सचर को निकाल लीजिए। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप जो भी ट्रे इस्तेमाल कीजिएगा उसमें घी या फिर ऑयल लगा लीजिएगा। निकलने में थोड़ी सी आसानी होती है, बाकी कोई और दिक्कत है नहीं। इन्हें डैप डैप करके छोड़ दीजिएगा करीबन एक घंटे के लिए, जब तक ये अच्छे से सेट ना हो जाए।
एक घंटा हो गया है और ये अच्छा खासा सेट हो गया है। उंगली लगा के देखिएगा आप, अगर उंगली नीचे तक नहीं जा रही है मतलब कि हल्का सा ये हार्ड है, तब आप इसको डिमोल्ड कर सकते हैं। ये देखिए मैं इसको उल्टा कर रही हूँ और अब हम इसका बटर पेपर निकालेंगे। बटर पेपर में यही आसानी होती है कि इसका शेप जैसा हम चाहें वैसा हम बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। नहीं तो कभी कभार ना तेल लगे हुए मोल्ड में भी चीज़ें चिपक ही जाती हैं और अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं तो तेल से काम चला लीजिएगा। यहाँ देखिए मैं इनको लंबा लंबा कट कर रही हूँ। आप अपने मनपसंद के शेप में कट कर सकते हैं। आप इन्हें ट्रायंगल शेप में कट कर सकते हैं, रेक्टेंगल में कट कर सकते हैं, या फिर आप इनकी बॉल्स भी बना सकते हैं, जैसा आपका मन करे। मैं इसके ऊपर से थोड़े थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, पिस्ता। आप अगर चाहें तो काजू, बादाम, डेसिकेटेड कोकोनट या फिर जो आपका मन कहे आप वो डाल सकते हैं, या चाहिए तो स्किप भी कर लें, कोई ज़रूरत तो है नहीं, क्योंकि टेस्टी ये वैसे ही बहुत है। और अब यहाँ देखिए इसका कलर कितना ज़्यादा प्यारा है, मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ। जो लसम होती है ना असली वाले मिल्क केक के अंदर, वो इसके अंदर आई है, तो ट्राई करना बनता है।